लक्ष्मी नाम के बुढ़ी औरत जिसके चेहरे पर सत्तर की उम्र में जुरियां साब दिखाई दे रहे थी पर उत्सा ऐसा मानो बेजबरस के कोई युवा महला लक्ष्मी को पूरा राजपुर गाउं लक्ष्मी बुढ़ा के नाम से जानता था लक्ष्मी ने अपना पूरा जीवन इसी गाउं में बिताया और आज भी इस उम्र में वो महनत करके अपने अकेले की शरीर रूपी गाड़ी जीवन की पट्री पर चला रही है लक्ष्मी के पास एक छोटा सा खेत का टुकड़ा है जिस पर वो बढ़िया दानिदार भुट्टे उगाती है और फिर उन भुट्टों को भून कर गाउं में बेचती है लक्ष्मी के भुट्टे पूरे राजपुर गाउं में प्रसिद है जब लक्ष्मी अपनी स्वादिश्ट भुट्टे लेकर गाउं में निकलती है तो उसके भुने हुए भुट्टों की सुगन से सभी गाउं वाले आकरशित हो जाते हैं और भुट्टे खाने के लिए लक्ष्मी के पास आ जाते हैं अरो लक्ष्मी बुआ आ गई मुझे पता था कि तुम आने वाली हो इसलिए मैं पहले ही गाउं की सड़क पर खड़ा हो गया तुम्हारे भुट्टों के खुश्बू यहां तक आ रही थी ताई जल्दी से गरम गरम भुट्टा सेख दो हाँ हाँ अभी देती हूँ एक साथ चार पांच भुन दूंगी और लोगों को भी आने दो ठंडे भुट्टों में स्वाद नहीं आएगा गरम गरम खाओगे तो अलगी आनन दाता है अरे लगता है मैं नीम्बू लाना भूल गई अब क्या करूं कभी एक छोटा सा बच्चा जिसका नाम राजू था वो दोड़ता हुआ आता है उसके हाथ में एक थैली थी लक्षमी बुआ ये लो नीम्बू मुझे पता था आप घर पर भूलाये होंगे मैं ले आया अरे मेरा बच्चा ओले मेरा लाल तु मेरा कितना खयाल रखता है ये ले एक बढ़िया गरम गरम भुटा तू भी खाले ले खाले लक्षमी इस दुन्या में बिलकुल अकेली थी राजु नाम का वो बच्चा लक्षमी के पडोस में ही रहता था वो लक्षमी से बिलकुल दादी की तरह प्यार करता था लक्षमी भी राजु को बहुत प्यार करती थी एक दिन लक्षमी को पता चला कि राजु का परिवार शहर में शिफ्ट हो रहा है तो उसे राजू के बिछडने का बहुत दुख हुआ लक्षमी बुआ तुम भी मेरे साथ शहर चलो न मैं चला गया तो तुम्हें नीम्बू कौन ला कर देगा तुम तो रोजाना ही घर पे भूलाती हो राजू मेरे बच्चे मैं तुझे बहुत याद करूँगी मैं तेरे साथ नहीं जा सकती बेटा पर तुम मुझे बहुत याद आएगा तुम मुझे मिलने आना आएगा ना हाँ लक्षमी बुआ मैं तुम्हें मिलने जरूर आओंगा और फिर राजू अपने परिवार के साथ शहर चला गया राजू के जाने के बाद लक्षमी को उसकी बहुत याद आती थी जब वो भुट्टे का टोकरा लेकर घर से निकलती तो उसकी नजर निम्बू की थैली पर जाती तो उसकी आँखों में आसु आ जाते वो निम्बू की थैली अपनी टोकरी में रखती और राजू को खूब याद करती लक्षमी बूआ दो भुट्टे दे दो अरे आज तो तुम निम्बू लेकर आई हो अच्छा वो राजू जो चला गया वैसे वो कौन सा सगा पोता था तुमारा एक नएक दिन तों से जाना ही था भले ही वो मेरा सगा पोता नहीं था पर मुझे बहुत प्यारा था उसके होने के एहसास से मुझे पोते की कमी महसूस नहीं होती थी और एक बात ध्यान रखना कुछ रिष्टे खून के नहीं होते कुछ रिष्टे दिल से जुड़े होते हैं हो सकता है राचु भी मुझे उतना ही याद करता हो जितना मैं उसे याद करती हूँ लक्षमी की आखों में एक बार फिर आसु आगत ऐसे ही दिन महीने बीते और देखते ही देखते पंद्रह साल बीत गए लक्षमी रोजाना की तरह अपने भुट्टे बेशने गाओं में निकली तो आज थोड़ा जल्दी में वो निबू लाना भूल गई अरे आज तो मैं निम्बू की थेली घर पर ही भूल आई अरे लक्षमी बूआ निम्बू के बिना भुट्टे का मज़ा नहीं आएगा वैसे ये देखकर तो मुझे वो याद आगया जब तुम निम्बू घर पर भूल आती थी तो वो छोटा सा राजू तुम्हारी धेली पकड़ता हुआ आजाता था हाँ मोहन तु ठीक कह रहा है पर राजू तो शेहर में है अब तो वो बहुत बड़ा हो गया होगा आज तुम्हारी बाते सुनकर मुझे भी उसकी बहुत याद आ रही है जैसे ही लक्षमी अपनी बूड़ी आँखों से आँसू पोचने लगती है उसके सामने निम्बू की थैली लिए एक बहुत ही सुन्दर लंबा चोड़ा कद का लड़का खड़ा होता है लक्षमी बूअ आज तुम फिर अपनी थैली घर पर भोलाई ना अगर मैं न लाता तो कौन राजू लक्षमी बूअ तुमने मुझे पहचान लिया हाँ मैं वही तुम्हारा बच्पन का छोटा सा राजू तेखो अब मैं कितना बड़ा हो गया हूँ राजू मेरे बच्चे मेरे लाल तू कितना बड़ा हो गया तू कब आया सुभई तो आया और आते ही तुमसे मिलने घर गया पर पता चला कि तुम तो भुट्टे बेचने निकल गई हो इसलिए तुम्हारी थैली घर पर देखी तो वो मैं ले आया लक्ष्मी बुआ तुम कैसी हो? देख, देख कैसी लग रही हो वैसी ही जैसे पहले थी मेरी प्यारी लक्ष्मी बुआ और फिर राजु लक्ष्मी के गले से लग जाता है राजु लक्ष्मी को अपने साथ शेहर चलने के लिए मना ही लेता है लक्ष्मी बुआ अब मना मत करना अब तो तुम्हारा राजु अपने पेरों पर खड़ा हो गया है, अच्छी नौकरी करने लगा है इसलिए वो अपनी लक्ष्मी बुवा को अपने पास रख सकता है प्लीज मेरे साथ चलो ना तुमने बहुत गरीबी में दिन काट लिए बहुत मेहनत कर ली अकेले जिंदगी को बहुत जी लिया अब अपने पोते के साथ जिंदगी जीने का वक्त है लक्ष्मी बुवा मुझे दादी का प्यार चाहिए जिसके लिए मैं इतने साल तरसाओ तुम तो जानती हो मेरे अपने दादा दादी तो बचपन में ही गोजर गए मैंने तुम्हारे रूप में ही दादी को देखा है लक्ष्मी बुवा मेरे साथ चलो न अपने राजु को अपने लिए कुछ करने का मौका दो राजु लक्ष्मी को अपने साथ लेकर शहर आ जाता है जिन्दगी के आखरी पलों में लक्षमी ने वो देख लिया जिसकी उसने बर्सों से कामना की थी उसे पोते और बहु का सुख मिला राजु के माता पिता लक्षमी की बहुत इज़त करते है सच बहुत कम ऐसे लोग दुनिया में होते हैं जो इस तरह के रिष्टों को निभाते हैं और ये रिष्टे ही तो सबसे अनमोल बन जाते हैं नागपुर शेहर में आशा देवी अपने दो बेटों और बहुँ के साथ रहती थी उनकी बड़ी बहु का नाम सुमन और चोटी बहु का नाम निधी था आशा देवी सुभाव की बहुत ही कंजूस थी जिस वज़े से उनकी दोनों बहुए उनसे बहुत परिशान रहती थी उनकी जोइंट फैमली थी जिसमें हर चोटी बड़ी चीज का फैसला आशा देवी ही करती थी उनकी मर्जी की बिना उस घर में एक पत्ता तक नहीं हिलता था ऐसे ही एक दिन सुमन अपनी देवरानी से उफो अब आज क्या बनाऊ खाने में निधी एक काम कर सासुमा से फूछ करा डिनर में क्या बनाए निधी की शादी को अभी कुछ महीने ही हुए थे जिस वजह से वो अपनी सास से बहुत जगा डरती थी देवरानी जी तुम तो सासुमा से ऐसे बश्ती फिरती हो मानो अकेले तुम ही को उनसे डर लगता हो खेर छोड़ो अब मुझे ही जाना पड़ेगा उनसे पूछने बाहर के रिमजिम भरे सुहाने मौसम को देख कर सुमन को आज कुछ अच्छा खाने का मन था लेकिन वो जानती थी कि उसकी सास आखिर में उसे डाल चावल ही बनाने को कहेगी इसी दुविधा में खोई हुए सुमन अपनी सास के कमरे में जा पहुचती है और डरते हुए आज खाने में क्या बनाना है बहु जो भी तेरा दिल करे तू बना ले अरे स्टोर रूम अनाज से भरा पड़ा है मैंने कोई कमी थोड़ी न छोड़ी है तुम लोगों के लिए हाँ जानती हूँ सारा स्टोर रूम तो राशुन के चावल और डालों से ही भरा पड़ा है उसके अलाबा है भी क्या इस घर में अरे किस सोच में डूप गई समझ नहीं आ रहा कि क्या बनाऊं अच्छा एक काम करना तू ना दाल चावल ही बना ले और साथ में पुदीने की चटनी भी बना दियो लेकिन माजी कल रात को भी दाली बनी थी और यहां तक कि आज दिन म भी हमने दाल चावली खाए हैं हाँ तो दिन में काली मसूर बनी थी अब तू लाल मसूर बना ले अरे दाल है पर है तो अलग-अलग रंकी माजी रोज रोज यू दाल खाना अच्छा नहीं लगता हमें अच्छा आई बड़ी महरानी अपने घर पर क्या पकवान खाती थी जो यहां दाल चावल खाना अच्छा नहीं लगता और इतना ही शौक है नया नया खाने का तो लाओ निकालो अपनी जेब उसे पैसे और थमाओ मेरे हाथ में अरे घर ऐसे ही नहीं चलता आगे पीछे हर चीज देखनी पड़ती है और तू तो जानती ही है सब चीज कितनी म घर में 도 हमेशें गुसे में रहती हूँ लेकिन अफसोस कि मेरा घुसा कभी किसी पर निकल ही नहीं पाता लेकिन हुआ क्या है चैज YouTube होना क्या है हमेशा दाल चावल ही खाओ दिन में लाल डाल रात को काली दाल, सुबा मिक्स दाल ये दाल खाखा कर तो जिन्दगी ही दाल बन कर फैल गई है ये बात सुनकर निधी को बहुत हसी आती है और वो चुप चाप एक तरफ चूले पर दाल और एक चूले पर चावल चड़ा देती है आशा देवी के घर में सुबाश शाम हर वक्त बस दाल ही बनती रहती है ऐसे ही कुछ दिन बीथ जाते है बहुं के साथ साथ अब आशा देवी के दोनों बेटे भी रोज आफिस में दाल ले जाकर बोर हो चुके थे एक रोज जब वो रात में फिर खाने में दाल देखते हैं तो बड़ा बेटा आलोक अपनी पत्नी से कहता है अरे यार फिर वही दाल चावल ये दाल खा खा करना मैं तो पग गया हूँ यार घर में कुछ और सबजी नहीं है क्या जो हर वक्त बस दाल चावा लिखाने को मिलता है सच में निती आफिस में रोज दाल ले कर जाता हूँ न तो अब तो मेरे दोस्त भी मुझे चड़ाने लगे और इसलिए उन्होंने मेरा नाम नितिन दाल वाला रखती है अप हम पर क्यों चिला रहें जी हम तो वही बनाते हैं जो मा जी हमसे कहती है अरे अरे क्यों भड़क रहा है आखर इस दाल में दिक्कत ही क्या है और तुम दोनों को इतनी ही दिक्कत है तो तुम दोनों के ले जाने के लिए ये कल से सबजी बना दिया करेगी अपनी सास की मुझे ये बात सुनते ही देवरानी जिठानी के चहरे पर रौनक आ जाती है कि कम से कम अब घर में इस सबजी तो बनेगी अगली सुबर जब सुमन और निधी सबजी बनानी के लिए फ्रिस खोलती है तो उसमें कोई सबजी नजर नहीं आती तभी सुमन जाकर अपनी सास से कहती है मा जी घर में तो कोई भी हरी सबजी नहीं है सामने बिरजू भया की दुकान में सबजी भी मिलती है आप प्लीज जा कर ले आएए ना, मुझे इनके लिए सबजी बना कर पैक करनी है, दोनों भायों को आफिस के लिए लेट हो रहा है सबजी? अरे बहु मैं गई थी उसकी दुकान पर, लेकिन सबजीों के रेट तो आसमान चूरे हैं और वो मुआ बिर्जु का बच्चा एक रुपया तक कम करने को तयार नहीं, इसलिए मैं सबजी नहीं लाई, ये आलू दस रुपय किलो मिल रहे थे तो यही आधा किलो ले आई हो, दोनों भायों के लिए बना दे लेकिन मा जी ये तो बहुत कम है, ये हम सब को पूरा नहीं होगे तो मैंने कब कहा सब को इलिए बनाने को, बोला तो था दोनों भायों के लिए पैक कर दे और बाकी मैं और तुम दोनों तो चावल दाल ही खा लेंगे अरे सरकार से जो मुफद दाल चावल मिलते हैं, उसको इखाया करो पता है ऐसा करके हमें कितनी बचट कर सकते हैं अपनी सास के मूँ से ये बात सुनकर सुमन और निधी के सारे अर्मानों पर पानी फिर जाता है दोनों भाईयों के लिए लुख पैक करके, वो दोनों फिर से अपनी सास के साथ दाल ही खाती हैं कुछ दिन तक ये सिलसिला चलता रहा अब आलू को नितिन के टिफिन में या तो दाल होती या आलू की सब्सी एक रोज नितिन अपनी मा से मा, मा, क्या है ये सब, डाल और आलू खाकर हम पक चुके हैं, अरे जब हम अपनी सैलरी आपको दे देते हैं, तो आप सबजियां क्यों नहीं लाती खाना खाने लगे, रोज बाहर का खाना खाखा कर उनका पेट खराब हो गया, एक रात दोनों पेट पकड़ कर जोर-जोर से चिलाने लगे, अह, सुमन, मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है, निधी, जल्दी से डॉक्टर को फोन करके बलाओ, तब है सुमन भी चक्कर खा की नजर लग गई है, बस भी करो मा जी, बहुत हुई आपकी ये कंजूसी, निधी जल्दी से डॉक्टर को फोन करके घर बुलाती है, देखिया आपके दौनों बेटों ने पिछले कुछ दिनों से लगातार बाहर का खाना खाया है, जिस वजह से इनका पेट खराब हो गय है, इन्हें इंजेक्शन लगा दिया है, थोड़ी देर में आराम आ जाएगा, और आपकी बहु लगता है, ये सबजिया नहीं खाती, जिसके कारण इनके शरीर में जरूरी पोशक तत्वों की कमी हो गई है, मैंने इनको मल्टी विटमिन का इंजेक्शन दे दिया है, कहती है, इसमें इनकी गलती नहीं है, डॉक्टर साहब, मैं ही अपनी कंजूसी के कारण इन्हें राशन में मिले, मुफ्त दाल चावल खाने को मजपूर करती थी, लेकिन अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया, अब से मैं अपनी ये कंजूसी भरियादत छोड़ दू अगर आपको ये वीडियो पसंदाया है, तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, कॉमेंट्स करें इस वीडियो पर, और हाँ, शेयर करना भी न भूलें और भी मज़िदार वीडियो देखने के लिए, नेचे दिये गए बेल आइकॉन को दबाएं, देखते रहिए, बेस्ट बाडीज